Welcome to my channel. और आज मैं बनाने वाली हूँ एक bengoli recipe जिसका नाम है aloo bhaja. तो aloo bhaja बनाने के लिए मैंने ले ली हैं aloo और मैंने आज रेड कलर के aloo लिए हैं और कहते हैं कि शुगर पेशेंट के लिए बहुत अच्छे रहते हैं। तो चलिए फटाफट बनाना शुरू करते हैं। और सबसे पहले aloo को पील कर लेना है, उसके बाद aloo को पीसेस में कट कर लेना है। मतलब जैसे पीस आपको पसंद हो ना, बड़े छोटे जैसे भी। और कुछ जो मशीन वगैरह छोटी छोटी होती है ना, जो हम नेट पे देखते हैं सब्जियां कट करने वाली, कुछ के पास वो भी रहती है, उसमें भी कट कर लेते हैं। लेकिन हम खुद ही चाकू से कर रहे हैं तो मैंने इस तरीके के लंबे लंबे स्लाइसेस लिए हैं। और कुछ अगर छोटे पीसेस करना चाहते हैं इस तरीके के तो वो छोटे भी कर सकते हैं। और इस तरीके के मैंने सारे aloo कट कर लिए हैं और इन्हें पानी में डिप करके रख दिया है, क्योंकि aloo अगर लेट यूज़ करें तो वो काले पड़ जाते हैं ना। तो जब तक मैं बाकी तैयारी करती हूँ aloo पानी में रहेंगे। और मैंने बाकी क्या चीज़ें ली हैं तो चलिए वो भी आपको दिखाती हूँ। बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं हैं, जैसे लहसुन, प्याज, अदरक, ये वो कुछ भी नहीं है। सिंपल आप देखिए mustard oil है और मैंने साथ में लिया है kala jeera. अब आप कहोगे कि kala jeera क्या होता है, मतलब जैसे हम डेली यूज़ करते हैं ना उसे जीरा भी कहते हैं, सफ़ेद जीरा भी कहते हैं, लेकिन ये जो जीरा है इसे kala jeera कहते हैं, इसे shahi jeera कहते हैं, इसे हिमालय जीरा भी कहते हैं। मतलब बहुत सारे नाम हैं इस जीरे के और खुशबू के तो कहने ही क्या। तो मैं आज ये जीरा यूज़ करने वाली हूँ और मैं काली जीरी, kala jeera क्या होते हैं, अलग होते हैं, एक होते हैं, वो भी बताने वाली हूँ। और मैंने लिया है नमक और हल्दी, साथ में ली हैं दो हरी मिर्चें, दो लाल मिर्चें। तो ये मैंने आगे से थोड़ी कट कर ली हैं, क्योंकि जब मतलब पूरी साबुत मिर्च अगर तेल में डालोगे ना तो वो बहुत ज़ोर से फटती है अंदर से, इस वजह से मैंने इन्हें पहले कट कर लिया है। और aloo धोकर साफ़ कर लिए हैं, सुखा लिए हैं, मतलब पानी निकाल दिया इनका। तो फिर चलिए स्टार्ट करते हैं। पैन में ऑयल डाल दिया है और मैंने ज़्यादा ऑयल नहीं लिया है, अगर आप चाहें तो ज़्यादा ले सकते हैं, क्योंकि aloo को जितना ऑयल लगना होगा उतना ही लगेगा, बाकी तो पैन में रह जाएगा। और अब मैं इन मिर्च को फ्राई कर रही हूँ। मैंने सिर्फ दो मिर्चें ही सब्जी के साथ पकानी है, बाकी जो दो मिर्चें हैं ना हरी वाली, वो मैं सिर्फ अभी फ्राई कर रही हूँ, फिर मैं इसे निकाल लूँगी। उनका काम होगा जब aloo bhaja बन जाएगा उसको सजाने के लिए, <laughs> मतलब जो गार्निश करना है ना उसके लिए इसका काम आएगा। और अगर फ्राई कर देना मिर्चों को तो उनकी जो उनका मिर्चों का जो तीखापन है ना वो कम हो जाता है, इस वजह से मिर्चों को फ्राई कर रही हूँ। और फिर मैंने निकाल कर साइड में रख लूँगी। तो देखिए ये फ़ायदा होता है जो ज़रा साइड में कट लगा दे, स्लिट कर देना, तो मतलब ये फटती नहीं ज़ोर ज़ोर से, वरना तो सारा तेल दूसरे इंसान पर ही आ जाता है, जो भी काम कर रहा हो उस पर आ जाता है। तो ये लीजिए हरी मिर्चें निकल चुकी हैं, अब बच गई लाल मिर्चें और ये अच्छे से भुन चुकी हैं। और अब मैं डालने वाली हूँ kala jeera. तो ये लीजिए, और जीरा भी अच्छे से तड़क रहा है और खुशबू जो आ रही है ना तो उसके कहने ही क्या, इसकी आ, काले जीरे की महक ही बहुत अलग तरह की होती है और बहुत अच्छी होती है।
तो ये भी भुन चुका है, मिर्चें भी। अब मैं डालने वाली हूँ आलू। और कुछ लोगों को आपने देखा होगा कि आलू में ही पहले से हल्दी नमक डालकर मैरिनेट करके रखते हैं कुछ मिनट्स के लिए और फिर फ्राई करते हैं। तो मैंने ऐसे नहीं किया है। मैं सिंपल जब जीरा मतलब भून चुका है, थोड़ा सा तड़क गया है तो उस पर आलू डाल रही हूँ और इसके ऊपर से मैं हल्दी और नमक डालूँगी और फिर इन्हें मिक्स कर लूँगी। मतलब वही ना कि हर एक इंसान का तरीका अलग है। तो ये देखिए मैंने हल्दी डाल दी है, नमक डाल दिया और बहुत कम मसाले डाले हैं। और ये तो रही बात की बंगाली मतलब वहाँ पे इसे बंगाली लोग बैंग aloo bhaja कहते हैं, लेकिन हमारे नॉर्थ में तो ये jeera aloo हो गए। सेम सी चीज़ें हैं लेकिन नाम अलग अलग है ना। तो देखिए अब ये पलटने में मुश्किल हो रहे हैं तो मैंने एक बड़ा स्पून भी ले लिया है साथ में, क्योंकि पीसेस लंबे हैं ना तो पैन से बाहर ही चले जा रहे हैं। तो aloo bhaja हमारा पकना शुरू हो रहा है धीरे धीरे, तो पीसेस सॉफ्ट हो रहे हैं, मतलब पैन से थोड़ा नीचे दब गए हैं ये, वरना तो बाहर ही जा रहे थे। तो ये हुई हमारी, ये पकना शुरू होंगे तो इन्हें हम पकने देंगे। तो मैं आपको दिखाती हूँ जीरा, kala jeera, सफ़ेद जीरा, काली जीरी, वो होते कैसे हैं, वो दिखते कैसे हैं। तो चलिए ये रहे हमारे सारे जीरे। तो ये है जीरा जो हम रोज़ यूज़ करते हैं, सफ़ेद जीरा भी कहते हैं इसे। और ये रही काली जीरी। कुछ लोग kala jeera और काली जीरी को एक ही चीज़ मानते हैं, तो वो नहीं, वो तो अलग अलग है। ये है काली जीरी और ये रहा आपका kala jeera. और इसे shahi jeera भी कहते हैं, हिमालय जीरा भी कहते हैं, शाह जीरा भी कहते हैं, और खुशबू के तो कहने ही क्या। तो आज मैंने इसी वाले जीरे को यूज़ किया है। और ये रही जीरे की बातें, तो पहले आलू चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए, और जब आलू धीरे धीरे पकना स्टार्ट होते हैं ना तो उन्हें मतलब चलाना बहुत मुश्किल होता है। वो इसलिए कि आलू टूटना शुरू हो जाते हैं, टूट जाते हैं। तो हमें मतलब जैसे हम हल्का हल्का पैन को हिलाते हैं ना, जैसे टॉस करते हैं उस तरीके के, वैसे धीरे धीरे करना पड़ता है। और आलू मतलब पक ही चुके हैं, हल्की सी कसर है इसे ज़रा सी। तो मैं बहुत ध्यान से चला रही हूँ ताकि इनके जो पीसेस हैं वो टूट ना जाएं। और बस यूं करके पैन को हिलाएंगे ना तो मिल भी जाते हैं आपस में और टूटने का भी वो नहीं रहता। तो पक चुके हैं आलू, क्योंकि मैं खा कर चेक कर चुकी हूँ और आपको भी दिखाना है ना कि आलू पके हैं या नहीं। तो चलिए दिखाती हूँ आपको कि आलू पक चुके हैं। और ये देखिए आलू गिर रहा है, पैन मतलब आ नहीं रहा है। तो ये देखिए मतलब आलू जब हम इसको प्रेस कर रहे हैं ना स्पून से, तो बिल्कुल ही देखो एकदम से पल्प बन गया इसका, बिल्कुल प्रेस करने से पीस सा गया। तो आलू पक चुका है। और ये था हमारा aloo bhaja. अब इसे निकाल लेंगे बोल में। तो आप देख लीजिए कि मैंने काफ़ी कोशिश की है कि पीसेस ना टूटें, क्योंकि मैंने उसे स्पून से हिलाने की कम कोशिश की है। बस पैन को ज़रा ज़रा सा बीच बीच में हिलाया, जैसे हम टॉस करते हैं ना, फुल टॉस तो नहीं किया, ज़रा ज़रा सा, ताकि पीसेस वैसे ही रहें जैसे हमने इनको स्लाइस किया था, काटा था जैसे इन्हें। तो तैयार है aloo bhaja और हमारे नॉर्थ वालों का jeera aloo. और आप चाहें तो इन्हें पूरी के साथ खाएं, आप चाहें तो इन्हें रोटी के साथ खाएं, मतलब चपाती के साथ खाएं। और अब मैं यूज़ करने वाली हूँ वह green chilli जो मैंने पहले फ्राई की थी, थोड़ी सजावट के लिए, मतलब कुछ अगर येलो है, कुछ काला लाल है तो कुछ हरा भी होना चाहिए। तो ये था मेरा आज का वीडियो। और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो आप इसे लाइक करें, कमेंट करें और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब करें और अपना ख्याल रखें, क्योंकि आप जानते हो कोरोना की मतलब कोरोना की वजह से क्या हाल है। दिल्ली में कितने केसेस आ चुके हैं, मतलब एक लाख पहुंचने वाले हैं। तो ख्याल रखिए, डिस्टेंसिंग मेंटेन रखिए अपना, मतलब बाहर जाएं तो मास्क लगा कर जाएं, घर पे आएँ तो हाथ धोएं, घर में रहें तो भी हाथ धोएं और बस यही सब सावधानियां बरतिए और अपना बचाव करिए। तो ख्याल रखिए अपना and thanks for watching.